कि नमस्कार दोस्टों मैं आपहोस और टेक्नीटर से हूँ और आज हम आपके लिए क्या है कोड़क की 43 इंच की फूल एजडी एंड्रॉइड टीवी इसका हम करेंगे आप लिए डिटेल रिवी और जानेंगे कि यह टीवी कैसा है काई अपने इस वीडियो के हम शुरुआत करते हैं कि इस टीवी में क्या क्या है उससे फिर हम आपको इसमें एक एक जो इसके जो फीचर से हैं उसको हम दिखाएंगे और फिर हम बात करेंगे कि इसमें आप कहां से आप वाल्यूम को इंक्रीज करोगे पिक्चर की पॉलिटी को आप कैसे इंक्रीज करोगे और इसमे ठीक बगर में Google Play Store, चुकि आपको Android TV है, तो यहाँ पे Google Play Store आपको इसके अंदर pre-loaded install होके आता है, फिर आप देख सकते हैं, YouTube है, Prime Video है, आपको Disney Hot Star है, आपको Sony Live है, G5, यह सारे आपको आप यहाँ पे मिलते हैं, इसके अलावा यहाँ पे नीचे देखे, यहाँ पे Disney Hot Star के यह आपको जो content है, वो दिख रहे हैं, तो इस चीज़ को आप set कर सकते हो, आप setting area के अंदर जाकर, यहाँ पे आप देखे, यहाँ पे आपको setting area है, और इसके ठीक बगर में यहाँ आप देख सकते हो, जहाँ अभी आप white आप देख सकते हैं background में है, यहाँ से आप इसमें, जो apps है, apps कहीं अंदर जाके, आपको मैं यहाँ पे देखे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको किस app को आपको permission देना है, आप देख सकते हैं, उस हिसाब से जैसे कि हम स्मार्ट फोन में permission देते हैं, उस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप देखे, उस उसको आपको connect करके इस TV को आपको देखना है तो आप यहां से आप connect करके देख सकते हैं जैसे कि यहां पर देखी यहां पर मैंने अपना headphone यहां पर इसके साथ connect किया हुआ है आप देख सकते हैं, इसके ठीक नीचे यहां पे my remote याणि कि आप यह देखी ही, यह जो remote है जो की एज टीवी के साथ आता है इसको यहांपे यह connected है, आप देख सकते हैं अब हम device preference के अंदर चलते हैं यहां पे सबसे उपर देखें यहांपे about है अब आउट में आप सब से उपर देख सकते हैं system update यानि जब भी इस tv के अंजर जब update आएगा तो आपको यहीं से अपडेट होगा तो यह काफी अच्छा आप देख सकते हैं आपको कहीं नहीं जाना है तीवी में जब भी update आएगा आपने बाद सेटिंग एक अंजर जाना है और यहां पर आके आपको इसको अपडेट करना है इसके अलावा नीचे देखिए version की बात करें यहां पर देखिए version 9 यहां पर आपको दिया हुआ है आप देख सकते हैं यहा sound के लिए है sound के लिए देखिए यहां पर इतने सारे option दिये गए है कि आपको कौन सा sound यहां पर आपको यूज करना है आप कर सकते हैं आप देखिए यहां पर format दिया हुआ है इसके अलावा यहां पर काफी storage देख सकते हैं device के अंदर अभी जो actual storage internal storage कितना बचा है वो आप home और यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आपको इसका जो license है इस Android TV का वो यहां पर आप देखिए यहां पर आपको देख रहा है तो यह proper Android TV है यह सारा मुझे दिखाने का main मतलब यही था इसके अलावा Google Assistant भी है Chromecast built-in है इसका यह मतलब होता है Chromecast built-in का कि अगर जैसे कि आप अपने smartphone पे YouTube के कुछ content देख रहे हैं और आप चाहते हो कि सेम वही content आपके इस TV पर चले तो आप अराम से इसको cast कर सकते हो अपने TV के उपर और इतना ही नहीं आज के date में जैसे कि Hot Star में भी यह facility है कि आप किसी जो content देख रहे है उसको आपको TV के उपर cast करना है तो वह भी आप कर सकते हो यह मैं करकर दिखा हुआ हूँ तो इसलिए मैं इस feature को भी काफी highlight करना चाहूँगा कि यह भी काफी अच्छा feature है इस smart TV के अंदर इसके बाद है आपको screen saver यान screen saver यह होता है कि जब भी आपका जो screen जो है यूज में नहीं है तो कितने देर के बाद वहां पे आपकी जो भी आप screen saver वहां set करते हो वह सारे लोग अपने family के picture set करते हैं कुछ लोग भाइडिफॉल्ट जो इसके अंदर तो पिक्चर्स होते हैं उसको set करते हैं तो वह सारा यहां पे आता है आप देख सकते हैं screen saver में इसको आप अपने हिसाब से set कर सकते हैं पूट डिवाइस विसलीप यह ओप्षन आपको जनरली आप लैप्टॉप में देखते होगे वह भी ओप्षन यहां पर दिया हुआ कि कितने टाइम तक यह इन अक्टिव है तो यह जो आपको एंड्रोइड टीवी है यह स्लिक मोड में चला जाएगा जैसे कि लैप्टॉप की अपको इंस्ट्रॉल करते हैं तो वहां पर आपको सेकृkin network स्ट्र्विक्शन दिया हो कैया होता है वह भी आपको आपको एब सस्द्रॉबल है तो इस हिसाब से भी आप इसको यहां पे अगर आपको थर्द पार्टि नप्रोओं को इंस्ट्रॉल करना है तो यहां पर कैसे smartphone में, जब हमारे phone में कुछ problem आती है, तो हम उसको reset करते हैं, या फिर कुछ setting के साथ छेड़चार हो जाती है, और हमें समझ में नहीं आता है, तो हम जैसे smartphone में reset करते हैं, उस तरीके से अगर आपको smart TV में, अगर कुछ भी गल्ती से install हो गया है, और आपको पता नहीं चल आई अब हम जल्दी से इसकी जो ये रिमोट है इसके बारे में हम बात करते हैं ये देखिए इसका जो रिमोट है काफी एक प्रेमियम क्वालिटी का है आप देख सकते हैं इसके ठीक पीछे यहां पे देखे यहां पे दो सेल यहां पे लगेंगे यहां पे आप देख सकते है volume increase, decrease के लिए दिया गया है, back के लिए दिया गया, home पे दिया गया है, home का मतलब है कि अगर आप YouTube या hot star में कोई भी आप match देख रहे हो, news देख रहे हो, serial देख रहे हो, या कोई भी अपना मन पसंदिदा content देख रहे हो, और आपको सीधे A से screen पे आना है, तो ये home screen को आप tap कर आप आजाओगे, सबसे ऊपर यहाँ पे देखे, यह है आपको volume, जो भी आप सुन रहे हो, उसको mute करना है, यह देखे, इसको mute आप कर सकते हो, यहाँ पे ऊपर यह देखे, red में जो है, यह है इसका power button, यहाँ पे आपको यह है, आप देख सकते है, यह इसका toggle की है, जिससे कि आप left, right कर सकते हैं, किसी भी content को अगर आपको select करना है, यहाँ से, इस बीच वाले को press करके आप कर सकते हो, TV के पिछले हिस्से में चलते हैं, और यहाँ पे देखते हैं, कि हमें ports कहां कहां पे मिलेंगे, और इसके अलावाई, back side में TV की आपको मोटाई कितनी है, यह भी हम check करते हैं, तो यहाँ पे देखे, एक दम हम close से आपको दिखाना चारे हैं, यह जो TV है, यह काफी पतला है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको जब आप fit करोगे, तो यह ज्यादा जगा नहीं लेगा, इसके अलावा यहाँ पे कुछ ports जो हैं, यह आपको TV में, आपक देख सकते हैं, इसके अलावा यहाँ पे इस TV के ठीक निचले हिस्से में भी आपको कुछ controls दिए गये हैं, जैसा कि remote में होता है, अगर remote में कुछ problems आ जाए, तो आप यहाँ से भी आप smart TV को आप operate कर सकते हैं, यहाँ पे जो controls दिए गये हैं, आपको volume increase decrease के लिए, channel बढ़ा इस smart TV का, इसके अलावा और भी कुछ ports जो हैं, वो आपको TV के निचले हिस्से में दिए गए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको 3 HDMI ports मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, HDMI 1, HDMI 2, HDMI 3 ports, इसके अलावा यहाँ पे देखे, earphone का आपको एक dedicated port है, यह आपको दिखता है, Kodak Android LED TV यहाँ पे mention है, 108 cm का आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, overall आप देखे में यह जो TV काफी पतला है, जिसके वज़ए से जब आप इसको आप वाल के उपर fit करोगे, तो यह वहाँ पे कुछ ज़्यादा जगा नहीं लेगा, तो दोस्तों, यहाँ आप यहाँ पे मैं एक वीडियो प्ले करने जा रहा हूँ, यहाँ पे आपको काफी अच्छा वीडियो यहाँ पी दिखेंगा, और साउंड की क्वालिटी भी काफी अच्छी आपको सुनाई देगी, तो आइए मैं इस वीडियो को प्ले कर रहा हूँ और आप इसको देख झाल, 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 झाल तो दोस्तो यहाँ पे मैंने अभी आपके साथ एक वीडियो प्ले किया था, जिसने की मैंने आपको पिक्चर की क्वआलेटी और साउंड की क्वालेटी को दिखाया, तो आपको पिक्चर की क्वालिटी और साउंड की क्वालिटी कैसे लगी इस TV की आप हमें कबेट सेक्शन में जरूर बता है अगर मैं अपना एक्सपेंस से यहां पर शेयर करूँ तो मुझे पिक्चर की क्वालिटी और साउंड की क्वालिटी इस TV के ऊपर काफी अच्छा लगा इस पर मैंने आपको खुब सारे स्पोर्ट देखें जैसे कि IPL देखा, ETL देखा उसके अलावा अगर मैं आत करूँ मूवी की तो हॉलिवूड की खुब सारी मूवी मैंने देखी तो पिक्चर की क्वालिटी काफी ही मुझे क्रिस्टल क्लियर लगी, साउंड की क्वालिटी भी काफी अच्छी लगी मुझे इसके उपर, क्योंकि साउंड में क्या हो था कि कितने बार बहुत सारे टीवी में आवाज फटने लगता है, जो कि इस टीवी में में मेरे को कोई भी कॉंटेन देखने में ऐसा कोई महसूस नहीं गवा उसके अलावा जो सबसे बढ़िया बात एक और जो थी जो कि मैं आपको बताने चाहूंगा वो कि आप अगर चाहते हो कि आपके पास कोई भी हेड़फोन है उसको भी आप इस टीवी के साथ कनेक्ट करकर आप देख सकते हैं तो ओवराल जो पिक्चर की क्वालिटी और साउंड की क्वालिटी है वो मुझे काफी अच्छा लगा उसके अलावा इस टीवी की जो विंग एंगल की हम बात करें तो वह भी काफी अच्छा है आप घर के लगभग एक सो असी डिग्री से कम के जितने भी आपको एंग अगर कोई भी स्ट्राइब के टीवी को अपने घर पे आप हैंग करते हो कहीं भी फिट करते हो तो टीवी को जहां पर फिट करते हो और जहां साब बैट के देखते हैं उन दोनों की बीच का जो डिस्टेंस है वह 8-10 फिट का होना चाहिए उससे क्या होता है कि विंग एक् टेक्निट्र है इसको भी आप सब्सक्राइब करें ताकि आप अदेख साधी की वीडियो देख सकें अगला वीडियो लेकि में जल्दा होगा तब तक सायोनोरा टेक क्यर थैंक्यू